Hello everyone, welcome to Sneha History Classes. I hope you all are doing well. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं FEROZ SHAH TUGHLAQ'S ADMINISTRATIVE AND ECONOMIC REFORMS। इसका पार्ट वन मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, जिसमें हमने एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं। सो, अगर आपने वो मेरी वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ जाइए पहले वो आप देखिए, उसके बाद आप ये वीडियो को कंटिन्यू करिए। अ, बाकी अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं so please do not forget to subscribe the channel. और चलिए आगे डिस्कस करते हैं क्या-क्या है। तो बट शुरू करने से पहले अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियो देखी है तो आपको डेफिनेटली ये आंसर मालूम होगा। अ, तो क्वेश्चन है आपका, name the book written by FEROZ SHAH TUGHLAQ। तो FEROZ SHAH TUGHLAQ ने बायोग्राफी लिखी थी, आपको उसका नाम बताना है। तो ये चार ऑप्शंस है। पहला है फतुआते जहांदरी, दूसरा है शम्से सिराज, फतुआते FEROZ SHAH और तारीख़ FEROZ SHAH। तो अगर वीडियो देखिए तो आपको डेफिनेटली आंसर मालूम होगा। बाकी इसी, अ, वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपने आंसर लिख दीजिए और इसका बाकी आपको करेक्ट आंसर वीडियो के एंड में मिल जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं। हमने एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म से रिलेटेड, अ, तीन पॉइंट्स ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं, जिसमें हमने बात करी थी कि, अ, जो FEROZ SHAH TUGHLAQ है उन्होंने पब्लिक वेलफेयर के काफ़ी काम किए थे, जैसे बहुत सारी सिटीज़ कंस्ट्रक्ट करवाई, इंस, रोड्स, पैलेसेस, ठीक है। इसके अलावा हमने बात करी थी एजुकेशन और लिटरेचर की, क्योंकि वो खुद भी एक, अ, बहुत ही, अ, आप कह सकते हैं लर्नेड मैन थे और, अ, का उन्होंने भी बुक्स लिखी हैं। इसके अलावा उनके टाइम पे बहुत, अ, स्कॉलर्स भी आपको देखने को मिलेंगे जिन्होंने काफ़ी लिटरेचर कंपोज किया है। फिर हमने बात करी थी ह्यूमेन एंड बेनेवलेंट वर्क, तो he was a benevolent ruler और उन्होंने, अ, लोगों के वेलफेयर के लिए काफ़ी काम किया है। जो पुअर थे, जो नीडी थे, उनके हेल्प के लिए उन्होंने डिफरेंट डिपार्टमेंट बनाया था। आज हम डिस्कस करेंगे next point, that is reforms in the army and reorganisation of nobility. तो देखिए, अ, जो भी गलतियां मोहम्मद बिन तुगलक ने करी है उस सबको ये कोशिश कर रहे थे सुधारने की। अब इन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट काम किया कि आर्मी में ये रिफॉर्म लेकर आए और उन्होंने स्पेशल अटेंशन दी कि जिससे कि जो सोल्जर्स हैं और जो ऑफिशियल्स हैं वो खुश रहे और वो कंफर्टेबल लाइफ जो है जी सके। एंड इसीलिए उन्होंने एक अडॉप्ट करी policy of remuneration of soldiers. कैसे अब वो, अ, जो सोल्जर्स हैं उनकी सैलरी वो कैसे प्रोवाइड करते थे, वो एक विलेज उनको दे देते थे और उनका रेवेन्यू जो आता था वो एज अ सैलरी रखते थे सोल्जर्स, और इस वि-, अ, विलेज को कहा जाता था वज। इसके अलावा आप देखेंगे कि, अ, जो सोल्जर्स इरेगुलर सोल्जर्स होते थे, मतलब जो परमानेंट सोल्जर्स नहीं हैं, उनको ये कैश सैलरीज देते थे। और कैसे देते थे, ट्रेजरी में से निकाल के उनको सैलरीज दी जाती थी, या फिर through drafts on the iqtas of nobles, की नोबल्स को जो इक्तास दी गई है उसके थ्रू उनको सैलरी पे की जाती थी।
FEROZ SHAH TUGHLAQ was also not very firm with the practice the system of दाग एंड हुलिया। आपको पता है अलाउद्दीन खिलजी ने दो ये बहुत इंपॉर्टेंट, अ, जो सिस्टम है ये इंट्रोड्यूस किया था, प्रैक्टिस इंट्रोड्यूस करी थी। एक थी दाग, जिसमें क्या वो हॉर्स को स्टैम्प करते थे, और दूसरा डिस्क्रिप्टिव रोल्स लिखते थे सोल्जर्स की। बेसिकली ये दोनों, अ, प्रैक्टिस इसलिए शुरू की गई थी जिससे कि प्रॉक्सी ना लगे कि, अ, मतलब ये ऐसा ना हो कि क-, कई बार सोल्जर्स क्या करते थे, अ, या नोबल्स जिनके पास आर्मी है वो क्या करते थे, एक ही घोड़े को बार-बार रिपीट करते रहते थे या सोल्जर्स को रिपीट करते रहते थे। तो इस प्रैक्टिस को बंद करने के लिए कि रिपीटिशन ना हो, इसलिए अलाउद्दीन खिलजी ने ये प्रैक्टिस इंट्रोड्यूस किया था। बट FEROZ SHAH TUGHLAQ को, अ, ये प्रैक्टिस अच्छी नहीं लगी, तो इन्होंने ये दोनों प्रैक्टिसेस जो थी, अ, दाग और हुलिया की वो बंद करवा दी। इसके अलावा ही also helped and protected the soldiers who are temporarily employed, मतलब जो कभी-कभी जैसे जब सोल्जर्स, अ, जब वॉर का टाइम है तब उनको जो है सर्विस में एम्प्लॉय किया जाता था, अ, तो उनके लिए भी इन्होंने स्पेशल अटेंशन दी, दी थी उनको भी इन्होंने। और इसके साथ साथ जो फिरोज शाह थे, ही try to conciliate the nobility. देखिए मोहम्मद बिन तुगलक और इवन अलाउद्दीन खिलजी ने नोबल्स को बो-, बहुत ज़्यादा उनकी पावर को छीन लिया था, उनको बहुत वीक कर दिया था। क्यों कर दिया था? जिससे कि नोबल्स जो है वो दोबारा से पावरफुल होके उनके थ्रोन को चैलेंज ना कर सके। बट यहाँ पे फिरोज़ ने थोड़ा सा, अ, आप देखेंगे बड़ा ही, अ, सॉफ्ट जो है अपना एटीट्यूड रखा टुवर्ड्स द नोबल्स। उन्होंने क्या किया, जितनी भी किंगडम की इनकम है उसको मलिक्स में, आमीर्स में और खान्स में, ये सब नोबल्स ही थे, इनमें डिवाइड कर दिया और जागीर उनको वापस दे दी। ज-, जैसा कि आपको पता है अलाउद्दीन खिलजी ने ये जितने भी नोबल्स हैं उनकी जागीर को कॉन्फिस्केट कर लिया था, छीन लिया था। बट, अ, FEROZ SHAH TUGHLAQ ने वो रिवर्ट कर दिया और वापस से नोबल्स को जो है अच्छी पोजिशन पे बिठाया, उनकी लैंड्स को, जागीर्स उनको वापस दे दी। तो इ-, जिससे कि क्या हुआ, नोबल्स की पावर अब धीरे-धीरे आप देखेंगे बढ़ेगी, उनको स्ट्रेंथन किया और उनकी पोस्ट और ऑफिसर्स को भी हेरिडिटरी कर दिया। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ उन्होंने करी। और आप एक एग्जाम्पल भी दिया गया है कि जो उनके बहुत ट्रस्टेड मिनिस्टर थे जिनका नाम थे खाने जहाँ, उनको, अ, ही वाज किल्ड इन 1386। उनके फिरोज शाह के जो यंगर सन है उनकी वजह से, मतलब उन्होंने मार दिया था खाने जहान को। तो उसके बाद जो उनके बेटे थे, अ, हिज सन, उनको जो है, अ, वज़ीर जो है अपॉइंट किया गया। तो basically the post was made hereditary. ठीक है, आगे हम देखते हैं नेक्स्ट उन्होंने क्या किया, that is reform, reforming the criminal code. तो जस्टिस में क्या, जस्टिस की फील्ड में देख लेते हैं उन्होंने क्या काम किया है। तो देखिए अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक जो थे वो बहुत ही रूथलेस, अ, पनिशमेंट्स देते थे, कैपिटल पनिशमेंट देते थे। मतलब जो भी उनकी पनिशमेंट्स थी वो बहुत, अ, अ, ब्रूटल होती थी और एग्रेसिव होती थी। ठीक है, बट FEROZ SHAH TUGHLAQ ने क्या है, ह्यूमेन बना दी जो है पनिशमेंट, ठीक है, वो सॉफ्ट कर दी। And he proclaimed that these barbaric punishments are not permissible under the Islamic law. उन्होंने कहा कि ये जो हार्श पनिशमेंट्स, अ, जो खिलजी या मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे दिए गए हैं ये इस्लामिक लॉ के खिलाफ है। तो वो उन्होंने बोला कि ऐसी पनिशमेंट्स दी जाएंगी जो कि कुरान के हिसाब से हो। So law according to the Quranic principles and soften them. So ही जो ब्रूटल पनिशमेंट्स थी कैसी, जैसे cutting of the hands, feet, ears and nose, कि आपको पता है पुराने समय पे बॉडी पार्ट्स को कट कर दिया जाता था, crushing the bones, tearing out the eyes, pouring melted glass in the throat, burning alive. तो मतलब ऐसी काफ़ी सिवियर पनिशमेंट जो है वो दी जाती थी अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे, वो इन्होंने बंद कर दी। इन्होंने बोला कि वही पनिशमेंट दी जाएगी जो कि इस्लामिक लॉ में लिखी गई है, मतलब बेसिकली पनिशमेंट जो है वो आसान कर दी, वो मुश्किल नहीं थी। And he established courts at all important places of his empire and appointed qazi to administer justice to all. तो इन्होंने आप देखेंगे हर जगह पे कोर्ट अपॉइंट किए जिससे कि लोगों को न्याय मिल सके, और उसके लिए अपॉइंट किया किनको, काजीज को। एंड तो मतलब basically Qazi was the head of the chief, मतलब Qazi was the chief justice, वो जस्टिस को संभालते थे। और उन्होंने बोला कि जो भी आ, मतलब जो कोर्ट जस्टिस दिया जाएगा वो किसके बेसिस पे होगा, इस्लामिक लॉ के बेसिस पे। और उन्होंने इस्लामिक लॉज को आप देखेंगे जो मॉस्क है जामा मस्जिद, उनकी वॉल्स पे भी जो है इंस्क्राइब करवा दिया। तो यहाँ पे वॉल्सली हेग कहते हैं कि जो भी रिफॉर्म्स FEROZ SHAH TUGHLAQ वो लेकर आए हैं वो ज़्यादा बेनिफिशियल मुस्लिम्स के लिए थे, हिंदूज़ की कंडीशन तो वैसी ही थी और उनको जो है सीवियरली पनिश भी किया जाता था। सो ये था क्रिमिनल कोर्ट से रिलेटेड। अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म में स्लेव सिस्टम। सो आप देखेंगे बड़ा ही, आप देखोगे स्लेव सिस्टम सिस्टम को इन्होंने इम्पेटस दिया, बहुत इंपॉर्टेंस दी, और उन्होंने ये arrange to provide knowledge of industries and handicrafts to slaves. तो आप देखोगे FEROZ SHAH TUGHLAQ के टाइम पे बहुत सारे स्लेव्स थे जो एम्प्लॉयड थे और उनको डिफरेंट एरियाज़ में जो है ट्रेनिंग दी जाती थी, जैसे इंडस्ट्रीज़ में, हैंडीक्राफ्ट्स में, ठीक है, जिनको कारखानाज में ट्रेन किया जाता था जिससे कि वो एक यूज़फुल मेंबर बन सके सोसाइटी के। But many slaves attained important position. और आप देखेंगे क्योंकि उनको इतनी अच्छी ट्रेनिंग दी जाती थी तो कुछ स्लेव्स जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट पोजीशंस में भी पहुंच गए थे एंड वो पॉलिटिक्स में भी जो है दिल्ली सल्तनत के वो उसमें भी इन्वॉल्व थे और धीरे धीरे उनका नंबर जो है वो बढ़ता चला गया and ultimately they emerged as powerful group that became a danger to the empire. तो धीरे धीरे क्या हो गया, ये जो स्लेव्स थे वो बहुत ही पावरफुल हो गए और वो कहीं ना कहीं थ्रेट बन गए रूलर के लिए या एम्पायर के लिए। और उन्होंने उनकी वेलबींग के लिए एक स्पेशल डिपार्टमेंट भी स्टैब्लिश किया था जिसका नाम था साहिब बंदगान, जिससे कि वो स्लेव्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर सके। और जिसकी वजह से, बट एक देखिए स्लेव सिस्टम की वजह से जो दिल्ली सल्तनत है उसको काफ़ी नुकसान होता है क्योंकि स्लेव्स के ऊपर वो बहुत पैसा खर्च रहे थे और उसके बदले में एज सच रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा था और इसी वजह से slave system became an important cause of the disintegration of the sultanates of Delhi. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स थे। हम थोड़ा सा इकोनॉमिक रिफॉर्म्स भी आज डिस्कस कर लेते हैं। सो, आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं कि इकोनॉमिक रिफॉर्म्स क्या इंट्रोड्यूस किए FEROZ SHAH TUGHLAQ ने। सो, इसमें हम पहला पॉइंट डिस्कस करेंगे जो है fresh assessment of the land and the revenue. So आप देखेंगे FEROZ SHAH TUGHLAQ ने एक एफर्ट किया कि जिससे कि लैंड रेवेन्यू ज़्यादा आए और पेजेंट की कंडीशन भी अच्छी रहे। तो उसके लिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने स्पेशल ऑफिसर्स जो है एम्प्लॉय किए जिनका, जिनको बोला जाता था ख्वाजा या जुनैदी। ख्वाजा जुनैदी और नायब वज़ीर जो था वो क्या करते थे, वो प्रिपेयर करते थे एस्टिमेट कि कितना रेवेन्यू जो है कलेक्ट किया जाएगा। और for six years he moved from one place. अब देखो नायब वज़ीर किसके बेसिस पे रेवेन्यू डिसाइड करेंगे, तो वो क्या करते थे, अगले छः साल के लिए वो पूरी एक जगह से दूसरी जगह जाते गए। बेसिकली वो किस लिए, एक तरीके से आप कह सकते हैं सर्वे के लिए या डेटा कलेक्ट करने के लिए वो जो है इधर से उधर जा रहे थे। देयरफॉर, और जिससे कि जब उन्होंने सारा कुछ सारे एरियाज पे ट्रैवल कर लिया, सारे डेटा को कलेक्ट कर लिया, उसके बाद ही permanently fix the revenue of the Khalisa land. मतलब कि अब जो रेवेन्यू वो एक बराबर रहेगा, वो बदलेगा नहीं, वो फ्लक्चुएट नहीं करेगा। सो खालिसा लैंड, गवर्नमेंट लैंड जो थी उसकी जो रेवेन्यू है वो परमानेंटली फिक्स कर दिया गया, जो कि कितना था, it was around six crore and eighty five lakhs of tankas. तनका जो सिल्वर कॉइन्स होते हैं उसको बोलते हैं। एंड बट बेसिकली ये एक रफ एस्टिमेट ही था। सो, आप देख सकते हैं कि जो लैंड रेवेन्यू है वो वन फिफ्थ से लेकर वन सिक्स्थ होता था ऑफ द टोटल प्रोड्यूस, वो वेरी करता था एरिया टू एरिया में, बट कभी भी जो ये रेवेन्यू है वो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं हुआ। और इससे देखिए ये जो इन्होंने फिक्स कर दिया रेवेन्यू, तो इससे गवर्नमेंट को काफ़ी बेनिफिट होता है। इससे क्या हुआ, स्टेट को पता हो गया कि उनकी इनकम कितनी फिक्स है, मतलब कितनी इनकम आने वाली है, जिसके हिसाब से वो अपना एक्सपेंडिचर प्लान कर सकते थे। So this system actually proved very beneficial to for to मतलब this proved very beneficial for FEROZ SHAH TUGHLAQ'S economic administration. Next हम देख लेते हैं, नेक्स्ट है न्यू सिस्टम ऑफ टैक्सेशन। तो आप देखेंगे FEROZ SHAH TUGHLAQ ने, क्योंकि देखो मोहम्मद बिन तुगलक ने बहुत सारे टैक्सेस, इनअप्रोप्रिएट टैक्सेस भी लगाए हुए थे, नंबर्स ऑफ टैक्सेस ही इम्पोज्ड। तो अब यहाँ पे FEROZ SHAH TUGHLAQ ने क्या किया कि बहुत सारे जो टैक्सेस जो उनको बड़े अनफेयर लगते थे वो सारे हटा दिया। लगभग ऐसा माना जाता है अराउंड twenty one to twenty four taxes जो इम्प्रॉपर टैक्सेस थे उनको जो है, जो कि इस्लामिक लॉ के हिसाब से नहीं थे, उनको FEROZ SHAH TUGHLAQ ने हटा दिया। And he levied only four taxes. वो कौन कौन से थे जो कि इस्लामिक लॉ भी अलाउ करता है, वो थे खराज, जकात, खराज, ज़कात, खम्स और जिजिया। वो हम एक एक डिस्कस कर लेते हैं। आपको पहला यहाँ पे दिख जाएगा खराज। खराज क्या है? ये बेसिकली लैंड टैक्स होता है जो कि जो टोटल प्रोड्यूस है उसका वन टेंथ जो है वो कलेक्ट किया जाता है पेजेंट से। तो वन टेंथ जो लैंड रेवेन्यू होगा उसको हम कहते हैं खराज। दूसरा हम देखते हैं ज़कात। ज़कात क्या है बेसिकली, ये two and half percent tax है जो कि मुस्लिम्स की प्रॉपर्टी पे लिया, मतलब मुस्लिम्स जो प्रॉपर्टी रिलीजियस पर्पस के लिए इस्तेमाल करते हैं उनसे two two and half percent of tax collect किया जाता है। तो ये था ज़कात। इसके अलावा आता है जजिया। जजिया कौन देते हैं? नॉन मुस्लिम सब्जेक्ट्स देते हैं, स्पेशली आप देखेंगे हिंदूज ये देते हैं। बट यहाँ पे कुछ लोगों को इन्होंने एग्जेम्प्ट भी किया था, जैसे कि चिल्ड्रन को या वुमेन को, या इसके साथ साथ उन्होंने जो ब्राह्मण्स थे उनको भी इस जजिया के टैक्स से एग्जेम्प्ट किया था। इसके बाद <clears throat> अच्छा देखिए, अच्छा सॉरी, यहाँ पे I would like to correct myself कि ये कह रहे हैं कि जजिया, अच्छा पहले जजिया जो है ब्राह्मण से एक्चुअली नहीं लिया जाता था, बट यहाँ पे आप देखोगे उन्होंने जजिया जो है ब्राह्मण से भी कलेक्ट करना शुरू कर दिया। तो आप देखेंगे सिर्फ वुमेन और चिल्ड्रन थे वो एग्जेम्प्टेड थे जजिया से, बाकी सारे जो नॉन मुस्लिम सब्जेक्ट्स है उनसे कलेक्ट किया जाता था। नेक्स्ट हम देखेंगे टैक्स है खम्स जिसको कहते हैं। तो खम्स जो है it is it was one fifth of the booty captured during war. तो बेसिकली देखिए कोई भी जब लड़ाई होती है वॉर में, जो भी जो हारी हुई साइड है तो वहाँ से जो भी पैसा आता है, जो बूटी कलेक्ट की जाती है, वो उसमें से आप देखोगे वन फिफ्थ जो है वो स्टेट के पास जाएगा और जो फोर फिफ्थ है वो सोल्जर्स के पास रहेगा, ये डिसाइड किया गया। सिमिलरली आप देखेंगे माइन से जो इनकम आ रही है उसमें से भी वन फिफ्थ जो है वो स्टेट के पास जाएगी और फोर फिफ्थ जो है वो ओनर के पास रहेगी। तो इसको खम्स बोला जाता था। नेक्स्ट हम देख लेते हैं उशर। उशर क्या टैक्स था? ये था it it was being collected by the Muslim cultivators. तो ये मुस्लिम जो कल्टिवेटर्स है ये होता था one tenth of the total produce. और लास्ट आप देखेंगे इसमें है तरखात। तरखात जो है ये वो प्रॉपर्टी ये थी जो कि मतलब एक इंसान जब मर जाता है और उसका कोई हेयर नहीं है, मतलब आगे उसका कोई बच्चा नहीं है, तो वो प्रॉपर्टी हेयरलेस प्रॉपर्टी है, तो वो जो है गवर्नमेंट के पास आ जाएगी। तो वो था तरकात। तो ये आप देखेंगे इतने सारे टैक्सेस जो हैं वो बेसिकली मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे तो बहुत टैक्सेस थे जो इन्होंने रिड्यूस करके बस इतने कर दिए। और इसके साथ साथ जो फिरोज फिरोज शाह थे उन्होंने ऑक्ट्रॉय ड्यूटीज़ भी आ, कम कर दी, जिससे कि मर्चेंट्स को काफ़ी फ़ायदा हुआ। और इसके साथ साथ जब ऑफिशियल्स, जो स्टेट ऑफिशियल्स हैं, जब वो फार्मर्स से रेवेन्यू कलेक्ट करने जाते थे तो जो फार्मर्स है वो गिफ्ट्स वगैरह भी लेते थे, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें बिल्कुल बंद कर दी गई और अगर पाया जाता था कि कोई ऐसे फार्मर्स से गिफ्ट्स वगैरह ले ले रहा है तो उनको पनिश भी किया जाता था। और इसके साथ साथ जो रेवेन्यू ऑफिसर्स हैं और कलेक्टर्स हैं उनको काफ़ी लिबरल तरीके से पे किया जाता था, उनको लैंड ग्रांट दी जाती थी, अलाउंसेस भी दी जाती थी, जिससे कि वो कल्टिवेटर्स को हरास ना करे। सो आप देखेंगे ये कुछ इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक रिफॉर्म्स थे। आज इस वीडियो में हम इतना ही डिस्कस करेंगे, बाकी थोड़े से और पॉइंट्स रह गए हैं और क्या इम्पैक्ट था FEROZ SHAH TUGHLAQ की इस administrative and economic reforms का, वो भी हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। सो बट एंड करने से पहले मैं आती हूँ उस क्वेश्चन पे जो मैंने आपसे पूछा था, दैट वाज कि कौन सी बुक थी जो FEROZ SHAH TUGHLAQ ने या उनकी बायोग्राफी का क्या नाम है। तो आप देखेंगे इसका करेक्ट आंसर है फतूहात ए फिरोज शाह। ठीक है, बाकी आज हम बस इतना ही करते हैं। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम आगे ये जो चैप्टर है ये कंप्लीट ही कर लेंगे। अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं। बाकी अपने जो भी आप पॉजिटिव फीडबैक्स देते देते हैं उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे ही आप जो है मुझे एनकरेज करते रहिए जिससे मैं और वीडियोस बनाऊं। And please do not forget to subscribe the channel, like, share and comment. Thank you so much for watching the video. I'll see you in the next video. Till then, take care, stay safe.